माँ अपने बच्चे को दूध अपने Breast की मदद से पिलाती हैं। तो फिर मेल्स के अंदर ये Breast किस काम के? वीडियो को लाइक करो और इसके बारे में जानो। एक एम्ब्रियो यानी वो स्टेज जब बच्चा अपने माँ के पेट में होता है। ये डेवलप होके male बनेगा या फीमेल, ये पुबर्टी की स्टेज पर आकर पता लगता है। male में जो Breast होते हैं वो किसी मेटाबॉलिक प्रोसेसिंग से नहीं जुड़े होते। मेटाबॉलिक प्रोसेसिंग से नहीं जुड़े होने का मतलब है कि मेल्स में इन Breast का कोई काम ही नहीं होता। तो फिर अगर ये ना हो तो? हाँ, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर male में ये Breast ना भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आपको ये जानकर काफी शॉकिंग लग रहा होगा, लेकिन हमारी बॉडी में कुछ और भी पार्ट्स ऐसे हैं जिनके ना होने से हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कि ये अपेंडिक्स। ये छोटी सी अपेंडिक्स हमारे शरीर में ना हो तो हमें कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। वैसे ही हमारे बैक साइड में ये बोन होती है जिसे टेल बोन बोला जाता है। ये भी हमारी बॉडी का एक यूजलेस पार्ट ही है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना और ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank.